कि एक एड आ रहा है आपकी स्क्रीन पर इसी तरह के एड से अगर आप परिशान है तो आपको मैं एड हटाने के लिए बहुत इजी ट्रिक बता रहा हूं इससे आपके मोबाइल पर एडवर्टीजमेंट नहीं आएंगे इसके लिए सबसे पहले आप सेटिंग्स पर क्लिक कर कर रहा हूं यह मैंने सेट्था क्वं ली सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आपको देखिए इसमें गूगल का अप्शन दिकाई देका यह बहुत ही सेंपल है उसके बाद देखिए आपको इसमें अएड दिखाई देगा उसके बाब आप delete advertising id पे click करिए उसके बाद delete advertising id जो blue color का button है इसको करने के बाद आप नीचे देखिए आपको learn more का button दिखाई दे रहा है learn more इस learn more पे click करिए उसके बाद आप एक browser खोल लीजिए फिर देखिए learn more पे आप click करोगे तो इस तरह का option आपके सामने आ जाएगा ठीक है इसमें बहुत ही simple है आपको देखिए उपर my add center करके दिखाई दे रहा है my add center इसके left hand side पे three lines दे रखी है my add center के left hand side पे यानि की बाएं तरफ three lines दिख रही है इन three lines पे आपको click करना है इस पे आप my add center पे click करोगे तो देखिएगा आपको कुछ इस तरह का screen दिखाई देगा देखिए मैंने my add center पे click किया है मुझे ये screen दिखाई देने लगा ठीक है इस screen पर देखिए search youtube और web तीन options दिखाई दे रहे हैं web youtube and search ठीक है अब देखिए पहले मैंने search option पे click किया नीचे personalize add on google search पे देखिए blue color का button है जो की activate है इसको यहां से मैंने off कर दिया फिर यह देखिए turn off पूश रहा है confirm करने के लिए आप इसको turn off कर दीजे फिर got it कर दीजे simple उसके बाद search को आपने turn off कर यूट्यूब पे blue color का button है अब इसको click करिए turn off कर दीजे अब देखिए यह button off हो गया ओके इसी तरह वेब पे जाहिए वेब पे click करिए blue button blue color का button है इस पे click करिए turn off कर दीजे ठीक है अब देखिए यह भी जो है off हो जाएगा यह भी देखिए off हो गया got it कर दीजे ठीक है अब देखिए search का जो button off है search में देखिए personalized add on google search off है youtube पे off है और web पे off है अब आपने search पे youtube पे और web पे तीनों जगह जो advertisement आते हैं जो आपको परशान करते हैं उसको आपने off कर दिया है अब आपके mobile में कोई भी जो ads आते थे ज के बाई ठीक केर